हलो फ्रेंड्स मेरा नाम है त्रिप्ता और मुझे घूमना और खाना बहुत पसंद है अगर आपको भी घूमना और खाना पसंद है तो चलो मेरे साथ इस वीडियो में फ्रेंड्स आज हम जाने वाले हैं एक एसी जगह जो की है जीटी रोड पर इसका नाम है नीलकंड स्टार और यह करनार रीजन में आती है अगर आप फ्रिक्वेंटली ट्रैवल करते हो डेली टू चंदिगर चंदिगर टू डेली मतलब और नियर्बा एरियास पर तो आपके कुछ अच्छी है तो मुझे लगा वाइनॉट शेर इट विद यू पीपल ताकि आप लोग भी जाओ और वाहां का वज़ा उठा सको राइट तो यह लोग हम पहुंच गए हैं मौसम आप जैसा की देखे रहे हो बहुत बहुत सुन्दर है आज तो एकदम ठंडे मौसम अ बाहर गार्ट लोग थे जो आपको पाकिंग के लिए हल्फ कर देंगे पीछे जो लेफ्ट साइड में अभी आपने देखा ना उटी का शोरू में तो आप उससे थोड़ा रेफरेंस ले सकते हो कि उसके राइट साइड में ही यह जगा पड़ेगी अगर आप डेली से और यहां का मुझे थोड़ा जो हिसाब किताब है इनकी डीलिंग विद थेंग्स है वो थोड़ा ज्यादा बेटर लगी मुझे क्योंकि वहां पर थोड़ा कन्फूशन होती है चलो उसके बारे में मैं आपको फिर कभी बताऊंगी तो यह आप जगा देख सकते हो इनके र हा ट्विस्टींग स्कूप पोलं झाल तो ट्विस्तिंग स्कूपश जो ओता है नाम देख लिया तो ट्विस्टींग स्कूपस मुझे वहां से बड़ा ही राकी प्रिक आपको चूं जो हम यह इंकर आपको जान छो कि यह थी तो चलो हम एंटर कर गए है और यह हम वहां को डेफिनिटली मेही तरफ से एक प्लस तो मिलता ही है जो की इनको मिला तो मुझे लगा कि एक ग्लिम्स तौप को दही दू तो आपने देखा वर क्लीन और अंदर वाश्रूम सी बहुत क्लीन थे थैंक यू जिनों ने भी उसको मेंटेन करके रखा है यहां मुझे दिख गई है कि दिल खुश हो गया तो फटाफट से बैठती हूं और देखती हूं कि खाने के लिए क्या क्या है मैंने आपको दिखाया है भी डोसा प्लाजा भी है यहां पर तो अगर आप साउथ इंडियन फूट के दिवाने हो तो आपके लिए भी यहां पर भी मतलब की साउथ इंडियन दिशिज भी बहुत सारी अवैलेबल है जो भी आप लेना चाहो वो आप दोसा प्लाजा से ले सकते हो बट यहां पर एक कैच यह है कि अगर आप सब्वे या डोसा प्लाजा से कुछ भी च अधर वाइस इन चीजों के लिए सेफ सर्विस है यह देखो डोसा वैल्यू कॉमबो सेफ सर्विस लिखा है और अगर आप निलकंट स्टार जो नॉट इंडियन फूड का चेन है इनका यह देखो आप देख सकते हो ना इसमें सब नॉट इंडियन खाना यह स्नाक्स हैं त यहां का कुछ घंगा यह दो यहां वहां पर आपको मतलम भी देते हैं वहां बैटकर आप सकते कि और वेज तो लग सकते हैं यह पानी बोटल जो अवेलेबल थी हम नहीं लेक्यों कि हमारी पानी था और रड़ी और आमें पानी की जोत्नी थी अन्ड दीजाधी गलासे थी य convicted so clean, नो ऐट अगर अब तो आप जानता ही हो गे ज़िन कि एख इलओ लीने मुझे लिए 77 00H7 PE depicted 26 और यह है the tissues लिखा हुआ हैह खाओ गे दहुन रखागए याद तो अगर आप tasty खाना काओगे खाओ कि ते रखोगे याद तो अगर आप tasty खाना खाओ के कहीं भी मुझे लगता है कि याद रहता ही है आपन को राइट तो ऐसे ही मैंने tasty खाया तो मुझे याद है और अब चलो order कर लिया जाए फटा-फट से की जो भी मुझे खाना है मैंने अपना order कर लिया है और सबसे पहले मैंने मंगाल की गोलगपे अगर मुझे लगता है कि this is not to be missed और जहां के गोलगपे अच्छी है वह जगा बाई मेरे लिए तो हिट है थोड़ा से मुझे गांसी है तो अगर मेरी वाइस बिल्कुल same to same नहीं लग रही होगी आपको त तो यह मैंने अपनी टेक्निक लगा के गोलगपे एक आज से डाल लिये और खा लिये और बहुत ही टेस्टी लग रहे थे गोलगपे मुझे तो बहुत यमी लगे बढ़ ज्यादा मज़ा वही आता है यार को जो स्टॉल पर खड़े होके हम खाते है और भीया साथ के साथ उसमें जादा मज़ाता है ओवियसली यह थोड़ा सा जादा हाईजिनिक दिखते है बट उसमें वज़ाता है वह घ्यादा टेस्टी लगते है साथ के साथ खाऊ तो और यह देखो उपर इन उनने जो वाल्स डेकोरेट कियू है है यहाँ पर लिखा हुआ कुछ लिखा यह यह देखो क्या आपने प्यार में धुकला खाया है बस उसकी तो बात नहीं करो यह देखो आप क्या क्या लिखा हुआ जैसा न कोई टू वेच थाली एंड जलेबी के साथ लिखा है नाम जलेबी बाई एंड कभी-कभी मेरे दिल में खयाल आता है कि जैसे तुछ को बनाया ग तुम जो आई जिन्दगी में बात बन गई मुझे खोकर जो तुम जाओगे बड़ा पश्ता होगे नहीं मुझे छोड़कर जो तुम जाओगे बड़ा पश्ता होगे दैट इस वेच पुला फोर यू एंड साथ में छोले हैं सबर नहीं रुको जरा सबर करो शाही पनीर विच टेक्स ताइब चलो जी अब अपना खाना आ गया है तो यह देख लेते फटा फट से इस पॉपर्ड गोटी नान देखो इस कपते होगे है तोस्टे होगे है राइस इंचे तमीस से टीशू कुरचा है तालमकनी शाही पनेर मिक्स वेज रायता सैलेड खीर जो कि मैं तो खीर तो मुझे इतनी टेस्टी लगी मुझे देखकर कंट्रोल लिवा तो मैंने फटाफट से सबसे पहले वही खाली हाम है अन्हीं लोगों से सबसे पहले डेजर्ट खालेते हैं अगर अच्छा लग रहा हो तो तो लो जी उससे बात नी बनी सिरफ तो मुझे लगा थ और साथ में मैंने मंगा लिये एक चाय भी ब्रेट पकोड़ा भॉट टेस्टी था यालिक कि टता प्लेदीर नी ओडैकिशे था ओर कर वहां थिया था ना था उख फिसकी देख सते हो जैसे करड की प्यकिंग होती देख लिए ना वैसी सब बहुत अच्छा था था एक है कि इन्होंने प्लास्टिक की थाली में क्यों दी अब यह तो कर इन कोई पता होगा नहीं तो स्टील में से खाना थोड़ा मुश्किल होता है बट्यार स्टिल उसमें मतलब जाद आचा लगता है मुझे लगता है तो दिस वास दबिल और साथ में इन्होंने केचप पी रखी वी अगर आप लोग इस रूट पर जाते रहते हो तो इस इस डेफिनिटली मस्ट विजिट प्लेस कहीं भी अगर आपको रुकना है थाने के लिए हम लोग रुकते ही है कहीं नहीं तो आप थोड़ा स्नैक्स ले सकते हैं जोरी नहीं है कि आप पूरा अंदर जाके खा हूई है अगर आप कफी लवर तो कॉफी पीने के लिए रुक सकते हो और कुछ आइस्क्रीम अ स्नैक्स तो मैंने को दिखाए कैंडी लवर तो कैंडी ले सकते हो और अगर आप शॉपिंग करना चाते हो तो उसके लिए भी इनके बास ओप्शन्स हैं गिफ्ट गिफ्ट शॉप है और क्लोज की ये बिग ब्रैंड की शॉप्स हैं और साथ में यहां पर अचार भी मिल जाएगा आपको फुट फेयर भी मिल जाएगा जूती वगारा पान कॉर्नर आगे तो काफी सारी ओप्शन इनके पास अवेलेबल हैं जिससे आप अच्छे से खाकर अपना एक फंट कर नाल रहते हैं उनके लिए भी दिसस आर वेरी नाइस प्लेस अभी ये कर नाल है तो यहां से दो तिन घंटे और लगेंगे मुझे घर पहुंचने में तो मैं फटा फट से चलती हूं अपने घर आई होप आच का ये वीडियो आपको अच्छा लगाओ अगर आपको ये पसंद आयो तो प्लीज आप इसे लाइक करना और प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो मैं इसी तरह की इंट्रेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाती रहूंगी थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग गाइस सी यू अगें